हे गाइस, आज मैं आपके साथ शेयर करूंगी रोस्टेड चिवड़ा की रेसिपी। ये खाने में बहुत ही टेस्टी होता है और आप इसे स्टोर करके भी रख सकते हैं। तो चलिए बनाना स्टार्ट करते हैं।
यहाँ गैस पर मैंने कढ़ाई रख ली है, इसमें मैं डाल रही हूँ चिवड़ा और इसे रोस्ट कर लेंगे अच्छी तरह से। ये देखिए चिवड़ा हमारा रोस्ट हो चुका है। अब यहाँ मैंने कढ़ाई में तेल डाल दिया है। तेल अच्छे से गर्म हो चुका है। इसमें मैं डाल दूँगी मूंगफली के दाने और इसे रोस्ट कर लेंगे। देखिए ये रोस्ट हो चुके हैं। इसे एक बाहर प्लेट में निकाल लेते हैं। अब मैं इसमें डाल रही हूँ नारियल के टुकड़े। नारियल को भी हम हल्का सा फ्राई कर लेंगे, ज़्यादा इसे तलना नहीं है और इसे बाहर निकाल लेंगे। देखिए इसका कलर बिल्कुल ऐसा रहना चाहिए। अब जो तेल बच गया है इसमें मैं डाल दे रही हूँ हरी मिर्चें। इनको मैंने बीच में से काट लिया है। थोड़े से हरे मटर डाल देंगे और दोनों को अच्छी तरह से भून लेंगे। गैस का फ्लेम हमें मीडियम ही रखना है, ज़्यादा तेज़ ना करें। और देखिए इसमें मैं डाल दे रही हूँ हल्दी पाउडर। मिक्स कर लेंगे अच्छे से। नमक डाल देंगे इसमें स्वाद अनुसार, मिला लेंगे। चीनी का पाउडर डाल देंगे, इससे आपके चिवड़े में एक अच्छा टेस्ट आएगा। अब हम इसमें डाल देंगे फ्राई किए हुए मूंगफली और नारियल। मिक्स कर लेंगे इसे। एक चम्मच आमचूर पाउडर डाल देंगे, मिक्स कर लेंगे इन्हें। इसमें डाल देंगे रोस्ट किए हुए चिवड़ा, मिक्स कर लेंगे इसे। ध्यान रखें गैस का फ्लेम हमें मीडियम रखना है। ये देखिए मिक्स कर लिया मैंने इसे। रोस्टेड चिवड़ा बनकर हमारा तैयार है। गैस के फ्लेम को ऑफ कर दें। आप इस चिवड़े को कुछ समय के लिए स्टोर करके भी रख सकते हैं। मुझे सपोर्ट करने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक शेयर करना ना भूलें। Thank you.